I was recently banned from Tinder.
अरे अंकल तो फिर ऐसी हरकतें करते ही क्यों हो तुम? अरे एक मिनट एक मिनट, शायद तुम गलत समझ गए यार, मेरे कहने का मतलब वो नहीं था। मैं तो ये कह रहा था कि जब अंकल जी ने टिंडर पे अकाउंट बनाया ना, तो टिंडर वालों ने पूछ लिया अंकल जी की एज, और जब वहाँ पे ईयर सेलेक्ट करना था तो ईयर 1980 के पीछे वाले तो शो हो नहीं रहे थे, क्योंकि इतनी पुरानी चीज़ों का टिंडर पे क्या ही काम है। और अंकल का डेट ऑफ बर्थ था 1944, साला देश के आज़ाद होने से पहले तो अंकल आज़ाद हो गए थे, मेरा मतलब है पैदा हो गए थे। तो फिर अंकल ने उस जगह पे अपने डेट ऑफ बर्थ की जगह अपने पोते का डेट ऑफ बर्थ भर दिया 1998। और फिर जब अंकल जी ने अपनी फ़ोटो टिंडर पे अपलोड करी ना, तो टिंडर के सर्वर ने भी अपनी आंखों पे दो बार पानी के छींटे मारे कि साला ये मैं अंधा हो गया हूँ या 25 साल का बुड्ढा, मतलब 25 साल के लौंडे के सफ़ेद दाढ़ी आ गई है। तो फिर कर दिया अगलों ने बैन।
ये दाढ़ी जो है ये धूप में सफ़ेद है, ये एक्सपीरियंस की वजह से सफ़ेद नहीं है।
अच्छा हो गया अंकल जी तुम्हारा। अब मैं बताऊं, ये जो आपकी दाढ़ी है ना, ना तो ये धूप में सफ़ेद हुई है और ना ये एक्सपीरियंस की वजह से सफ़ेद हुई है, ये सफ़ेद हुई है आपकी उम्र की वजह से। अरे बुढ़ापा आ गया अंकल जी आपका।
इस एज में भी।
अबे अंकल तुम जरा ये अपने लेम जोक्स को दो मिनट के लिए बंद करो तो मैं अपनी वीडियो शुरू कर लूँ। देखो वैसे तो तुम लोगों को पता चली है कि आज की वीडियो में हम किन के बारे में बात करने वाले हैं। तो इस वीडियो में अंकल जी का ब्रूटल देखने के बाद कोई भी वीडियो के नीचे ऐसा कमेंट नहीं करेगा कि अबे साले तुझे शर्म नहीं आती, बड़े बूढ़ों की रिस्पेक्ट नहीं करता तू, ये अंकल जी तेरे दादाजी की उम्र के हैं। तो भाई मैं तुम्हें बता दूं, मेरे दादाजी को इस उम्र में जहाँ होना चाहिए था ना, वो वहाँ ऑलरेडी पहुँच चुके हैं, वो ऑलरेडी भगवान के पास हैं। लेकिन ये दादाजी इस उम्र में जो हरकतें कर रहे हैं ना, मैं क्या ही बताऊँ। तुम इनको दादाजी कह रहे हो, जो आजकल वो जैन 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 को जौन सी भी जनरेशन चल रही है ना, उनके दादाजी होंगे ऐसे। हमारे दादाजी ऐसे ना थे। साला स्टैंड अप कॉमेडी के नाम पे अश्लील जोक, टिंडर पे account, date and all.
Don't get scandalized when I tell you jokes and when I do some naughty stuff.
देखो अंकल, पहले जो तुमने ये वर्ड बोला ना कैंडल वैंडल, मुझे समझ में नहीं आया क्या है, लेकिन अगर तुम्हारे बर्थडे पे हम केक पे कैंडल लगाने भी जाए ना तो केक छोटा पड़ जाएगा इतनी कैंडल्स के लिए। और उसके बाद क्या कह रहे हो नोटिस, अरे अंकल इस उम्र में क्या नोटिस स्टफ करोगे तुम? अगर तुम सीटी भी मारने जाओ ना तो तुम्हारी सांस फूल जाएगी। अंकल को नोटिस स्टफ करना इस उम्र में। अंकल तुम ना एक काम करो, ये स्टैंड अप कॉमेडी छोड़ो, मेरा मतलब है स्टैंड अप कॉमेडी छोड़ के सिट डाउन कॉमेडी किया करो, आराम से बैठ के कॉमेडी करो। फालतू में इतने टाइम के लिए खड़े होके बातें करोगे तो चक्कर वक्कर आ जाएंगे, गिर जाओगे आप। अबे छोटू एक चेयर लेकर आ दादाजी के लिए।
नहीं बैठना। सब लोग कोई कुर्सी ऑफर कर रहा है, कोई पानी ऑफर कर रहा है, कोई वियाग्रा ऑफर नहीं कर रहा।
<clears throat> मैं क्या ही बोल लूँ अब। देखो अंकल, जो वो कहते हैं ना कि मर्द और घोड़ा कभी बूढ़ा नहीं होता, वो सिर्फ कहने के लिए होता है। आप ठंडे हो जाइए, जो आप ये मांग रहे हैं ना ये प्रैक्टिकली पॉसिबल नहीं है। अगर आप कल को केमिस्ट पे भी ये चीज़ मांगने जाओगे ना तो वो आपकी शक्ल देख के आपको बीपी की गोली पकड़ा देगा। साला जिस उम्र में लोगों का बीपी अप डाउन होता है उस उम्र में अंकल ये क्या अप डाउन करने की सोच रहे हैं।
Control, control.
मैं बता रहा था कि I was banned from Tinder, the reason is because of my honesty. तो मैं हमेशा राइट स्वाइप करता हूँ, कभी लेफ्ट स्वाइप नहीं करता, because I don't discriminate on the basis of body type, colour of skin.
अरे अंकल उसको ठरकी पुना कहते हैं, और फिर कह रहे हैं कि मुझे टिंडर से बैन कर रखा है। अरे अंकल जैसी तुम्हारी हरकतें हैं ना, टिंडर छोड़ो, मुझे तो लग रहा है तुम्हारे घर वालों ने तुम्हारा घर में घुसना भी बैन कर रखा होगा। मैं तो हर लड़की को राइट स्वाइप कर देता हूँ, किसी में डिस्क्रिमिनेट नहीं करता। अरे अंकल वो तुम्हारी मजबूरी है, जितनी तुम्हारी उम्र हो गई है ना तुम तो यही सोचते होगे मोटी हो या पतली हो, गोरी हो या काली हो, लेकिन कोई तो हो जो मुझे चाय पिलाने वाली हो।
तो ऐसे ही एक मैच हो गया, तो कहती मिलते हैं, मैं कहा मिलते हैं। तो एक रेस्टोरेंट हमने चुना, वो पैटियो रेस्टोरेंट था, जो वो बाहर नहीं कुर्सियाँ लगी होती।
अंकल जी उसको पैटियो रेस्टोरेंट नहीं कहते, उसको कहते हैं मेडिकल कैंप। और आपको कोई मैच वैच नहीं हुआ था, आपको मिली थी डॉक्टर से अपॉइंटमेंट, क्योंकि जितनी आपकी उम्र है ना, आपकी उम्र के लोगों का कोई मैच नहीं होता, कोई डेट पे नहीं जाते, उनको मिलती है डॉक्टर से अपॉइंटमेंट और वो जाते हैं हॉस्पिटल अपना रेगुलर चेकअप करवाने के लिए। आए बड़े फालतू की कहानियाँ बनाने वाले। देखो अंकल बुरा मत मानना, लेकिन टिंडर पे ना जो बूढ़े लोग होते हैं वो अलाउड नहीं होते। और फिर भी अगर आपने कोई फेक आईडी बना के वहाँ पे कोई लड़की के साथ मैच कर भी लिया ना तो आपकी उम्र की तो वहाँ पे वैसे ही नहीं कोई मिलेगी, और कोई यंग लड़की आपको क्यों डेट करेगी। मानना कि लड़कों को आंटियां पसंद होती हैं, लेकिन मैंने ये कभी नहीं सुना कि लड़कियों को अंकल पसंद होते हैं। और आप तो अंकल भी नहीं दादाजी हो। मानो कि अगर आपके साथ कोई लड़की डेट पे जा भी रही है ना तो आपको जब वो मिलेगी हक करने के बजाय आपके वो पैरी हाथ लगाएगी और बोलेगी पैरी पोना दादाजी। तो अंकल जी ये टिंडर विंडर छोड़िए, वैसे भी आपको टिंडर ने बैन कर ही दिया है, आप जल्दी से जल्दी तीर्थ यात्रा पे निकलिए, क्योंकि पाप धोने की उम्र में आप और पाप मत कीजिए, वैसे भी आपके पास समय कम बचा है।
मैंने हार नहीं मानी, मैंने लिंक्डइन पे अकाउंट बनाया, सबसे बढ़िया डेटिंग ऐप है वो।
वाह, अंकल जी को मिलनी चाहिए 21 तोपों की सलामी। साला संजय दत्त के बाद अगर किसी का नाम आएगा ना तो वो इन दादाजी का आएगा। साला लिंक्डइन को भी डेटिंग ऐप बता रहे हैं। अगर अंकल जी का बस चले ना तो ये Twitter पे भी डेट करने निकल जाए। अरे अंकल जी देखो, आपकी उम्र की लड़की नहीं, लड़की तो नहीं, आपकी उम्र की दादी जी तो वैसे भी नहीं मिलेगी आज के टाइम में, लेकिन आपसे 15-20 साल की लड़कियां, या लड़कियां थोड़ी, आपसे पंद्रह बीस साल कम की औरतें आपको शायद फेसबुक पे मिल सकती हैं। अगर वहाँ पे भी ना मिले ना तो शाम को अपने मोहल्ले वाली पार्क में गेड़ा मार लेना, वहाँ पे शायद आपको चुगली करती हुई मिल जाए एक आध।
अगर आपसे कोई भी लेडी ये पूछे कि मैं कैसी लग रही हूँ, मेरे बाल कैसे लग रहे हैं, मेरा सूट कैसा लग रहा है, तो फेक अ हार्ट अटैक, नीचे गिर के तड़पने लग जाओ।
इधर अंकल जी हार्ट अटैक की बातें कर रहे हैं और लोग ताड़ियाँ मार रहे हैं उस बात पे भी। और अंकल जी जो आपने अभी तरीका बताया ना, ये आप खुद तो ट्राई बिल्कुल ही मत करना, क्योंकि जितनी आपकी उम्र है ना, फेक हार्ट अटैक का तो पता नहीं, लेकिन आपके घर वाले इसको असली हार्ट अटैक समझ के आपको हॉस्पिटल उठा ले जाएंगे, हो सके तो शायद डायरेक्ट शमशान घाट ही ले जाएं। आए बड़े डेटिंग टिप्स देने वाले। अरे अंकल अगर तुम इतने ही बड़े स्टड होते ना तो आज तुम्हें इस उम्र में भी टिंडर पे अकाउंट ना बनाना पड़ता।
कौन लेगा सीरियसली हमारे प्यार को? कोई नहीं ले रहा था सीरियसली प्यार को। आप, आपका कभी बिना, बिना ब्रेकअप के दिल टूटा है? अब रिलेशनशिप ही नहीं है तो ब्रेकअप कैसे हो गया? हमारा होता था।
अरे अंकल जी लेकिन मैं तो यहाँ पे हंसने आया था, आप मुझे सुला क्यों रहे हैं? साला स्टैंड अप कॉमेडी के नाम पे अंकल यहाँ पे कहानियाँ सुना रहे हैं और उस कहानी के बीच में दो लेम जोक मार देते हैं, फिर कहते हैं कि हमने स्टैंड अप कॉमेडी कर दी। मुझे लगता है अंकल का ये शो देखने के भी ना बहुत ही ज़्यादा स्ट्रेस्ड लोग आते होंगे, जिनको नींद की गोलियाँ खा के भी नींद नहीं आती होगी, तो उन्होंने सोचा चलो ये भी ट्राई करके देख लेते हैं। अरे दादाजी आप ना एक काम कीजिए, आप अभी के अभी अपने घर जाइए और आपके पोते के भी जो आगे बच्चे हैं ना उनको जाके ये कहानियाँ सुनाइए और उनको चैन की नींद सुलाइए। साला अब तो मुझे भी नींद आने लग गई है, मैं जा रहा हूँ यार सोने, बाय। अबे ले जाओ यार, ये किसके दादाजी खुल गए हैं?